हेलो फ्रेंड्स, आ गए हैं हम आपके लिए फिर एक मज़ेदार वीडियो लेकर। जी हाँ, इस वीडियो का तो आपको काफ़ी समय से इंतज़ार था, आपके माइंड को इंतज़ार था। आपकी कुंडली में कितना पैसा लिखा है भैया? दिन भर पैसा पैसा करते रहते हो, क्या है पैसा? पैसा कमाने के लिए उठते हो, पैसा कमाने की सोचते सोचते सो जाते हो, पैसा कमाने के लिए खाते हो, पैसा कमाने के लिए पीते हो, सब कुछ तो आप पैसा कमाने के लिए कर रहे हो। दिन भर भाग दौड़ पैसा कमाने के लिए हो रही, सब कुछ पैसा ही हो चुका है। देखिए, कहते हैं कि पैसा सब कुछ नहीं है, लेकिन पैसा बहुत कुछ है। पैसे के बिना कुछ नहीं हो सकता। यहाँ तक कि हमारे परिवार में, हमारे समाज में, आस पड़ोस में, घर में भी हमें सिर्फ पैसों की वजह से इज्जत मिलेगी। पैसा नहीं तो इज्जत नहीं, जहाँ पैसा वहाँ इज्जत। इसलिए हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि हमारी कुंडली में कितना पैसा लिखा है। आखिर जो स्ट्रगल हम कर रहे हैं, जो मेहनत हम कर रहे हैं, वो रंग लाएगी या नहीं, ये आज हम आपको बताएंगे कि आपकी कुंडली में कितना पैसा लिखा है। नंबर वन पिल और नंबर टू पिल आपको दिए हुए। जल्दी से एक चिट्ठी चूज कर लीजिए जो आपकी किस्मत खोलने वाली है, जो भी आपको अपनी तरफ आकर्षित करे। उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में राधे राधे और अपने माइंड के डाउट्स जरूर लिखें। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। एक पिल चूज आपने कर ही लिया होगा। इसके साथ एक चीज़ और बता दें कि जब भी आप पिल चूज करें तो बिल्कुल अपने माइंड को रिलैक्स होकर, फ्री होकर, कुछ नहीं सोचना है। जो भी आपको फ्री माइंड में जो आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करे उसे चूज़ करके अपने ईश्वर से प्रे करनी है कि इस वीडियो के माध्यम से हमें सही गाइडेंस मिल सके, सही संकेत मिल सके। और हमारी भी कोशिश है कि हम आपके अंदर एक पॉजिटिव एनर्जी का संचार इस वीडियो के माध्यम से कर सकें। चलिए फर्स्ट नंबर जिस किसी ने भी चूज़ करा है देख लेते हैं आपकी कुंडली में कितना पैसा लिखा हुआ और क्या Tarot कार्ड आपसे कहना चाहते हैं। सबसे पहले तो Tarot कार्ड आपसे कहना चाहते हैं कि पैसा पैसा क्यों करते हो, पैसे पे क्यों मरते हो। यानी कि दिन भर आपके दिमाग में सिर्फ पैसा चलता रहता है, बहुत ज़्यादा लालची हैं आप, हर चीज़ में पैसे को ढूंढते हैं, पैसा कमाने की सोचते हैं। जहाँ भी आप चले जाओ आपके माइंड में सिर्फ बिजनेस डेवलप होता है। बहुत ही क्रिएटिव माइंडेड है आपका। देखा जाए तो लालची माइंड जिसका होता है वही माइंड क्रिएटिव भी होता है। जिस इंसान के अंदर जब तक पैसे कमाने का लालच नहीं जगेगा, जब तक पैसे कमाने का उमंग नहीं जगेगा, जब तक उसे पैसों का लोभ नहीं आएगा, तब तक वो पैसे नहीं कमा सकता। और जब तक उसके माइंड में नए नए आइडियाज़ नहीं आ सकते, जब तक उसको ज़रूरत महसूस नहीं होगी, जब तक उसको क्रेज़ नहीं आएगा पैसे कमाने का, तब तक वो पैसे नहीं कमा सकता। और आपके साथ तो ये चीज़ बहुत अच्छी है दोस्तों कि आपके अंदर क्रेज़ है पैसे कमाने का बहुत जल्दी आप उस शिखर पर पहुंच जाएंगे जहां पर जाने के सपने भी आपने नहीं देखे होंगे। बस थोड़ी सी मेहनत बाकी है, थोड़ा सा संघर्ष बाकी है। अभी आपके साथ ये हो रहा है कि आपके दोस्तों में, रिलेटिव में, आस पड़ोस में, घर में आप हर जगह आप दबे हुए हैं। कहीं ना कहीं देखा जाए तो आप इन जगह पर उलझे हुए हैं। कभी घर में लड़ाई झगड़ों में उलझ जाते हैं, कभी आस पड़ोस में उलझ जाते हैं, कभी दोस्तों में उलझ जाते हैं, कभी पार्टियों में उलझ जाते हैं, कभी और किसी प्लान में उलझ जाते हैं, कहीं ना कहीं घूमने फिरने में उलझ जाते हैं। थोड़ा सा माइंड को कंसंट्रेट करके अभी जो अपनी एज है उस एज में आपको सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाने पर कंसंट्रेट रखना होगा। अगर पैसा कमाने पर कंसंट्रेट जम गया, एक टारगेट आपने रख लिया, तो यकीन मानिए आपकी कुंडली में वो धन लिखा है जो करोड़ों में एक के पास होती है। जी हाँ, इतना पैसा लिखा है, Tarot कार्ड बता रहा आपके पास सब कुछ होने वाला है। 2023 के बाद आपकी किस्मत खुलने वाली है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि 2023 से पहले आप मेहनत ना करें, मेहनत करनी होगी। अगर आप चाहते हैं कि वो समय और जल्दी आ जाए तो उसके लिए हम आपको कुछ आइडियाज़ बता रहे हैं, कुछ सीक्रेट्स बता रहे हैं, जो ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा। सबसे पहला सीक्रेट, सुबह जल्दी उठने की आदत डालें, रात को जल्दी सोने की आदत डालें। जब भी उठें सबसे पहले ईश्वर को प्रार्थना करें कि आज का मेरा दिन बहुत अच्छा जाए, उन्हें धन्यवाद करें आज के दिन अच्छा बनाने के लिए। और इसके बाद फिर आपको नहाना है, फिर मंदिर जाना है। इसके बाद सकारात्मक सोच रखनी है। मंदिर में बैठकर आपको प्रण लेना है, संकल्प लेना है कि आज से मेरी सोच पॉजिटिव होगी, मैं सबके लिए अच्छा सोचूंगा। इसके बाद मैं दिन दुखियों की मदद करूंगा, गरीबों की मदद करूंगा, ज़रूरतमंदों की मदद करूंगा। ये संकल्प ले लिया। फिर आपको कभी झूठ नहीं बोलना, ईमानदारी से अपने कार्य को करते रहना। चाहे दस रुपये आपके पास ज़्यादा आ गया, लेकिन आपको रिटर्न लौटाना है। अगर ये छोटी छोटी सी चीज़ें हैं ना, देखिए आपको लगता है कि ये चीज़ें गिनाती नहीं हैं, लेकिन ये चीज़ें ऊपर नोट हो रही हैं। ये चीज़ें ज़रूर गिनाती है, एक एक कण गिनाता है, एक एक पल आपका जा रहा है वो भी नोट हो रहा है, तो ये क्यों नहीं गिनाएगा? एक रुपया भी अगर किसी का आप उठा रहे हो ज़मीन पे से तो वो भी गिना। अगर कहीं मिल रहा है तो उसे मंदिर में आप रख दीजिए। फालतू पैसा किसी का आपको नहीं लेना है, जो आपके हक का है वही आप रखिए। बाकी जो आपको लग रहा है कि एक्स्ट्रा इनकम आपको हो रही है तो उसमें से आप थोड़ा सा दान पुण्य भी करते रहे, तभी वो इनकम आपकी ठहरेगी। बहुत पैसा है दोस्तों, टेंशन मत लीजिए, बस दान पुण्य करते रहें, धर्म कर्म के मामलों में पैसों को लगाते रहें तो वो पैसा आपका बनता जाएगा, बनता जाएगा, डूबेगा नहीं। और बहुत जल्दी आपका खुद का घर होगा, बंगला होगा, गाड़ी होगी, जो भी इच्छा है, जो भी सपने हैं आपके बहुत जल्दी पूरे होंगे। और एक Tarot card बता रहे हैं कि कहीं आप यात्रा का प्रोग्राम बना रहे हैं, बहुत इंजॉयमेंट भरी रहेगी आपकी यात्रा, कहीं ट्रिप पर जाने की आप सोच रहे हैं। हो सकता है आप ये ट्रेन बाय रोड जा सकते हैं या फिर आप फ्लाइट से भी जा सकते हैं। फ्लाइट से जाने के भी योग आपके बन रहे हैं। साथ ही मांगलिक कार्यक्रम भी कहीं घर पर होने वाला है, कोई घर में किसी का रिश्ता तय होने वाला है। साथ ही बहुत बड़ी खुशखबरी आपके घर पर अगले 48 घंटों में दस्तक देने वाली है। जी हाँ दोस्तों, बहुत अच्छा समय है, टेंशन मत लीजिए, सब कुछ अच्छा होगा आपके साथ। सेकंड नंबर की बात करें तो सेकंड नंबर जिस किसी ने भी चूज़ करा है, देख लेते हैं Tarot कार्ड आपके लिए क्या कह रहे हैं। दोस्तों, आप बहुत ही समझदार इंसान हैं, बहुत ही सहनशील इंसान हैं। मतलब आप के सामने अगर कोई आपकी आलोचना कर रहा है, बुरा भला बोल रहा है कुछ फैमिली को लेकर या कुछ आपको टोन, टोन कस रहा है, तो उस वक्त आप उसे जवाब देना ज़रूरी नहीं समझते, आप उसे टाल देते हैं, आप उस बात को ही चेंज कर देते हैं। ये बहुत बहुत अच्छा है आपका नेचर। इस नेचर की वजह से एक दिन दोस्तों आप रियली बता रही हूँ बहुत बड़े पद पर होंगे, उस पद पर होंगे आप अभी भले ही किसी भी पद पर हो, लेकिन उस ईश्वर की नज़र में आप बहुत अच्छे इंसान हो और बहुत अच्छे इंसानों की गिनती में आप आ रहे हैं। बहुत समझदार हो, पैसों को बहुत तोल मोल के खर्च करते हो, पैसों का फालतू यूज्ड आप बिल्कुल नहीं करते, ना तो फालतू खर्चा आप करते हैं। खर्चों को और इनकम को दोनों को एडजस्ट करके आप चलते हैं, चाहे आपके पास कितना ही पैसा आ जाए आप कभी भी वेस्ट नहीं करेंगे। ये आपके अंदर बहुत अच्छी खासियत है। कपड़े बहुत ही तोल मोल के पहनते हैं, यानी कि कपड़े आपको पता है कि आप महंगे भी अप्रोच कर सकते हैं, वो भी खरीद सकते हैं, लेकिन आपको पसंद आते ही नहीं। आपकी पसंद बिल्कुल मिडिल क्लास है, आप मिडिल क्लास के कपड़े खरीदना पसंद करते हैं, ज़्यादा हेवी आपको पसंद नहीं है। चाहे बच्चों के हो, फैमिली के हो, सबके लिए आप मिडिल क्लास पसंद करते हैं। आप होटल रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हैं तो आप पहले मनपसंद सब्जी बाद में देखते हैं, उसके रेट पहले चेक करते हैं। आप बहुत ही समझदार इंसान हैं, पैसों का खर्च कैसे करना है, कैसे जोड़ना है, सेविंग कैसे करनी है, घर कैसे बनाना है, ये चीज़ें कोई आपसे सीखे। रेस्टोरेंट में जाकर आप ये नहीं देखेंगे कि आपको क्या पसंद है, आप ये देखेंगे रेट लिस्ट में सबसे कम रेट किसका है। ये अच्छी आदत है आपकी, आप पैसे जोड़ने, क्योंकि जो इंसान पैसे कमाता है वही असली वैल्यू जानता है पैसों की और वो ये चीज़ें करता है। इसे कंजूसी नहीं कहेंगे दोस्तों, ये एक एडजस्टमेंट है फ्यूचर के लिए, ये एक सेविंग है अपने दर पीढ़ी के लिए, अपने बच्चों के लिए ये एक सेविंग करते हैं ये, इन्हें कोई टेंशन नहीं है।
ना इनके ऐसा नहीं है कि इनके पास पैसों की कमी है, इनके पास पैसा है, लेकिन ये फालतू वेस्ट नहीं करते। लेकिन जब ये खर्चों पर आते हैं, किसी किसी दिन इनका मूड हो जाता है और जब ये खर्चे करने पर आते हैं तो फिर ये सबको पीछे कर देते हैं। देखिए, एक आदत और अच्छी है Tarot कार्ड बता रहे हैं आप में कि आप कहीं पर अगर किसी के साथ कोई प्रोग्राम बना रहे हैं यात्रा का, कहीं ट्रैवलिंग पे अगर आप जा रहे हैं तो वहाँ आप ये नहीं सोचते हैं कि ये सामने वाला पैसे देगा या वो पैसे देगा, भले कोई निकाले या नहीं निकाले, आपके पर्स से सबसे पहले पैसे निकलते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये आदत आपकी बहुत अच्छी है। आप कभी किसी को पैसे नहीं देने देते, आप हमेशा सबसे आगे रहते हैं, इसलिए हमेशा लक्ष्मी आप ही के पर्स में रहती है, सबसे ज़्यादा पैसे आप ही के पास रहते हैं। और आगे जाकर ऐसा होना है भविष्य में दोस्तों, अगर आज ये कंडीशन नहीं है तो यकीन मानिए आज से पंद्रह दिन बाद आपके पास ये कंडीशन होने वाली। इन पंद्रह दिनों में ऐसी उपलब्धि आपके हाथ लगने वाली है कि आपका पर्स कभी खाली नहीं रहेगा। करना क्या है वो सुन लीजिए। अगर इन चीज़ों पर आप अमल कर लेंगे, इन बातों का आप ध्यान रख लेंगे तो आपकी ज़िंदगी में कभी भी धन की कमी नहीं आएगी, कभी बरकत आपके घर से नहीं जाएगी। देखिए, जब भी आप घर में पोछा लगाएं तो उसमें थोड़ा सा नमक डाल दें, वो नमक अलग ही रखें, खाने का नमक यूज़ ना करें। एक नमक की थैली आप अलग मंगा लें। समुद्री नमक मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, वरना आप खाने का नमक भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अलग से एक डिब्बी में भर के रखिए। तो जब भी आप पोछा लगाएं घर में उस नमक का पोछा लगाएं। कपूर लौंग का डेली धुआं आप घर के सभी कोनों में करें। हर शनिवार को नींबू मिर्ची आप चेंज करते रहें। इसी के साथ डेली मंदिर जाना है और वहाँ जाकर ये प्रण लेना है कि मैं पॉजिटिव ही रहूँगा, पॉजिटिव ही सोचूंगा और पॉजिटिव ही बोलूँगा। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा सकारात्मक रहने की कोशिश करनी है, लोगों की मदद करने की कोशिश करनी है, दान पूर्ण करना है। जितना कमा रहे हैं उसमें से एक परसेंट भी अगर दान कर रहे हैं तो यकीन मानिए वो आपका पैसा स्थायी रहेगा, वो कभी आपसे दूर नहीं जाएगा। तो अगर थोड़ा एक्स्ट्रा इनकम आपकी हो रही है तो उसमें से दान करने की कोशिश ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो हमारी कैसी लगी, पसंद आई हो लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय माता दी जरूर लिखें। इसी के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।